अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम फीचर देखने जा रहे हैं कि बच्चों को ई बुक के थ्रू कैसे उनकी लिटरेसी स्किल्स को सपोर्ट किया जाए, उसमें अगला टीचिंग फीचर आता है Scaffolding का। तो Scaffolding तो आप जानते ही होंगे कि वाइगॉस्की की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है और Scaffolding जहाँ आती है वहाँ एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड आता है जिसका नाम है zone of proximal development. Zone of proximal development क्या है? वही डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट मटीरियल और उसको कैसे फाइंड आउट किया जाए। तो वाइगॉस्की की हमें जो थ्योरी बताती है कॉग्निशन की कि बच्चा एक टास्क को कर सकेगा या नहीं कर सकेगा, उसको अंडरस्टैंड कर सकेगा एक प्रॉब्लम जो आप उसको सिखाने जा रहे हैं कि इसको कैसे सॉल्व करनी है, नहीं कर सकेगा, उसके लिए उसने एक तरीक़ेकार बताया है। वो ये कहता है कि ये कोई भी टास्क, कोई भी गेम, कोई भी बुक, कोई भी सब्जेक्ट जो भी आप प्रॉब्लम उसको सिखा रहे हैं कि इसको सॉल्व कैसे करना है, वो तब अप्रोप्रिएट है अगर बच्चा तीन कंडीशंस में आपके साथ हो। वो आपकी मदद से उसको सॉल्व कर ले, आप उसको सिखाएं, उसको हेल्प आउट करें, अगर वो सीख लेता है तो इसका मतलब है ये उसकी एज के मुताबिक है, उसकी इंडिविजुअल नीड के मुताबिक है और सोशली कल्चरली अप्रोप्रिएट है। नंबर टू, अगर वो इंडिपेंडेंटली कर ले तो डेफिनेटली एज अप्रोप्रिएट है और डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी मैक्सिमम डेवलपमेंट के अंदर है। और इन केस कि वो आपकी मदद के साथ भी प्रॉब्लम सॉल्व ना कर सके, दैट्स द थर्ड केस, तो इसका मतलब है वो प्रॉब्लम बच्चे की एज के अप्रोप्रिएट नहीं है और जो भी आ, उसकी मेंटल एजेस की प्रॉक्सिमल यानी उसकी लास्ट लिमिट से भी ऊपर है, तो यानी इतनी चैलेंजिंग है कि जो उसकी एज से ऊपर हो रही है। तो ये हमारे पास Scaffolding का कॉन्सेप्ट जो है वाइगॉस्की ने हमें दिया था और ये हमें ये बताता है कि जब भी हम मटेरियल चूज़ करते हैं, एक्टिविटीज़ के लिए हों, मैथ के लिए हों, साइंस के लिए हों या आपकी कहानियों के लिए हों या कंप्यूटर से रिलेटेड स्किल्स के लिए हों, वो बच्चे की जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट में आनी चाहिए। इधर वो आपके साथ उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर ले, फीचर्स को खेल ले और खोल ले और समझ ले, या वो इंडिपेंडेंटली कर ले। तो हमारे पास स्टडीज़ हैं, पीटरबर्ग 2007 में उसने प्रपोज किया था डिफरेंशियल डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन। क्या करती है डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन? वो ये बताती है कि इसके थ्रू जो है आ, जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं उनकी इंडिविजुअल नीड्स को सामने रखते हुए पढ़ाते हैं। पर ये टीचर के लिए कई दफ़ा बड़ा मुश्किल होता है कि अगर उसकी क्लास में बहुत ढेर सारे या दो चार से ज़्यादा ग्रुप्स बन जाएं जिनकी डिफरेंशियल नीड हो तो उनको इंडिविजुअल अटेंशन देनी पड़ती है। ई बुक के अंदर कुछ ऐसे फीचर्स मौजूद होते हैं जो डिफरेंशिएटेड या नीड्स को बच्चों की बहुत ही आराम से कैटर कर सकते हैं, क्योंकि वो एक ही ई बुक्स है। अब बच्चे जो हैं डिफरेंट कैपेबिलिटीज़ के, बहुत ज़्यादा रेंज नहीं होती बच्चों की डिफरेंट कैपेबिलिटीज़ की, उनमें बहुत थोड़ी सी वेरिएशन होती है। वो अपनी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के मुताबिक ऐप्स को इस्तेमाल करते हैं और उन फीचर को इस्तेमाल करते हैं। उन फीचर का मकसद ही यही होता है कि वो बच्चों को सपोर्ट करें जो भी उनकी उस वक़्त की नीड है या उनका इस वक्त का स्किल्स हैं। हमारे पास जो डिजिटल कंपोनेंट ई बुक्स में आते हैं वो उनको कैसे सपोर्ट करते हैं। अब मिसाल के तौर पे अब हमारे सामने ये वो चीज़ें मौजूद हैं। चिल्ड्रन जो है, बच्चे हमारे पढ़ सकते हैं, इंडिपेंडेंटली पढ़ सकते हैं। आ, सबसे पहले जब हम ई बुक्स उनको दे रहे होते हैं उसकी वजह ये होती है कि उसके अंदर ऑलरेडी स्टडी इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई होती हैं। आ, बच्चे जो पढ़ रहे होते हैं या उसके अंदर अगर कोई गेम्स हैं वो गेम्स कर रहे हैं तो उन्हें इमीडिएटली फीडबैक मिल रहा होता है। आ, उसके अलावा मिक्स एंड सेगमेंट वर्ड्स की ऑप्शंस मौजूद होती है जिसके अंदर डिक्शनरीज मौजूद होती हैं। अब बच्चे उसके थ्रू इंडिपेंडेंटली ख़ुद रीड आउट कर सकते हैं। आ, उसके अंदर डेफिनेटली मल्टीपल किस्म की डिक्शनरीज़ हैं जो वर्ड्स उन्हें समझ नहीं आ रहे उसकी प्रोनाउंसिएशन उसके साउंड तक सुन सकते हैं। तो डिजिटल फीचर्स जो हैं बुनियादी तौर पे बच्चा उसे इंडिपेंडेंट रीडर के तौर पे इमर्ज होता है और उसकी डेफिनेटली कॉम्प्रिहेंशन जो है वो बेहतर हो जाती है। तो पहले तो एडल्ट था जो Scaffolding करता था, अब ई बुक्स ऐसी चीज़ें हैं जिन्होंने एडल्ट को काइंडा रिप्लेस किया है और वो बच्चों की Scaffold कर सकती हैं, उनके लिए वो ऐसे फीचर्स जो हैं एक्टिवेट कर देती हैं, आ, उनकी पुरानी एक्टिविटीज़ को देखते हुए आ, उस डाटा को सेव कर लेती हैं और बच्चों को उस हिसाब से डिफ़िकल्टी लेवल की चीज़ें देती हैं जो उनकी एज के मुताबिक हों या मेंटल एज के मुताबिक हों। अब ई बुक्स कैसे बच्चों को जो है सपोर्ट कर रही हैं और एडल्ट को सब्सटीट्यूट कर रही हैं। बच्चों की लैंग्वेज डेफिनेटली इंप्रूव होती है, कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स इंप्रूव हो जाती है जब वो ई स्टोरी बुक्स एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। और उसमें ज़रूरी नहीं है, स्टडीज़ में बताती हैं कि एडल्ट के साथ जो रीडिंग है और एडल्ट के बगैर अच्छी ई बुक की रीडिंग है, उन दोनों का इफ़ेक्ट एक ही जैसा है, यानी वो बच्चों को एक ही तरीके से रीडिंग में सपोर्ट करती हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पास फ़ीचर कौन से हैं हमारी ई बुक के जो बहुत ही अच्छे हैं, उसमें एक हाईलाइटिंग वर्ड्स का फ़ीचर है जो हम आमतौर पे क्लासेस में भी इस्तेमाल करते हैं और वो कंप्यूटर्स में मौजूद होता है। उससे बच्चों की वर्ड रिकग्निशन स्किल्स जो हैं वो बेहतर हो जाती हैं। प्रोनाउंसिएशन डेफिनेटली उसके अंदर डिक्शनरीज मौजूद होती हैं, उसके अंदर साउंड मौजूद होते हैं, बच्चों की जो है स्पोकन स्किल्स जो हैं वो इम्प्रूव हो जाती हैं। प्रोनाउंसिएशन के साथ साथ वो डिफरेंट किस्म की साउंड को ब्लेंड करना भी सीख सकते हैं और वर्ड्स के मीनिंग जो हैं उनको उनको आसानी से उनके मीनिंग समझ आ जाते हैं। उसके अलावा किताबों के अंदर रीड अलाउड फीचर्स मौजूद होते हैं। जब वो रीड अलाउड फीचर्स हम ऑन करते हैं और ऑटोमेटिकली किताब जो है वो कहानी आहिस्ता आहिस्ता पढ़ के सुनाती है, तो आप उसको पॉज कर सकते हैं, उसको रिपीट कर सकते हैं, बार बार सुन सकते हैं, आहिस्ता करके सुन सकते हैं, नॉर्मल स्पीड पे सुन सकते हैं। इससे भी बच्चों की लिटरेसी स्किल्स बहुत इम्प्रूव होती हैं।